हेलो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब के चैनल में स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे मनोविज्ञान के बारे में। UPTET 2015 में जो मिडिल का पेपर हुआ था, जो क्वेश्चन आया था यानी साइकोलॉजी संबंधित 30 क्वेश्चन, उसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। तो क्या है बाल विकास एवं अभिज्ञान, Child Development एंड कॉग्निशन, इससे संबंधित जो 30 क्वेश्चन है उसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन है कि आवृत्ति वितरण को रेखा चित्र द्वारा प्रदर्शित करने की विधियों में से डैश एक विधि है। कौन सी विधि है देखते हैं। पहला ऑप्शन आकृति, सेकंड ऑप्शन है स्तंभाकृति, थर्ड है गुम्फाक्षर आकृति और फोर्थ है स्वलिखित आकृति। ऑप्शन नंबर कौन सही होगा देखते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सेकंड सही होगा, जो स्तंभाकृति है ये सही है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर दो, पढ़ाते समय सामान्य कक्षा में अध्यापक का सर्वाधिक ध्यान किस मनोवैज्ञानिक तथ्य पर होना चाहिए? तो देखते हैं ऑप्शन। पहला है शिक्षण तकनीक, सेकेंड ऑप्शन है शारीरिक क्षमता, थर्ड ऑप्शन है व्यक्तिगत भिन्नता और फोर्थ ऑप्शन है पारिवारिक स्थिति। तो इसमें से कौन सही होगा? इसमें से ऑप्शन नंबर थर्ड सही होगा। पढ़ाते समय सामान्य कक्षा में अध्यापक का सर्वाधिक ध्यान व्यक्ति विभिन्नता पर होता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्ड, अधिगम स्थानांतरण के द्वितत्व का सिद्धांत के प्रवर्तक थे। तो पहला ऑप्शन है थॉर्नडाइक थे, सेकेंड है स्पीयरमैन, थर्ड है जड और फोर्थ है गिलफोर्ड। ऑप्शन नंबर कौन सही होगा? तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर सेकेंड होगा, जो अधिगम स्थानांतरण के द्वितत्व का सिद्धांत दिया था स्पीयरमैन ने दिया था। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number four, question number four है कि सीखी हुई बात को स्मरण रखने या पुनः स्मरण करने की असफलता कहलाती है। पहला ऑप्शन है पुनः स्मरण, दूसरा है विस्मृति, तीसरा है संवेदना और चौथा है स्मृति। ऑप्शन नंबर कौन सही होगा इसमें? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सेकेंड सही होगा। सीखी हुई बात को स्मरण रखने या पुनः स्मरण करने की असफलता को ही विस्मृति कहते हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
व्यक्ति में उन मनोशारीरिक अवस्थाओं का गतिशील संगठन जो उसके पर्यावरण के साथ अद्वितीय सामंजस्य निर्धारित करता है कहलाता है। देखते हैं ऑप्शन नंबर फर्स्ट व्यक्तित्व, सेकेंड है समायोजन, थर्ड है संवेदना और फोर्थ है चरित्र। ऑप्शन नंबर कौन सही होगा इसमें? इसमें ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही होगा, व्यक्तित्व है। चलते अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर छह। क्वेश्चन नंबर छह क्या कह रहा है कि सामान्य पुरुष में एक्स वाई गुणसूत्र होते हैं जबकि सामान्य महिला में डैश क्या होते हैं, यानी कौन से गुणसूत्र होते हैं। ऑप्शन नंबर फर्स्ट है एक्स एक्स गुणसूत्र, ऑप्शन नंबर सेकेंड है एक्स वाई वाई गुणसूत्र, ऑप्शन नंबर थर्ड है एक्स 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 गुणसूत्र और ऑप्शन नंबर फोर्थ है एक्स गुणसूत्र। क्या होते हैं? ऑप्शन नंबर यहाँ पे फर्स्ट सही होगा, यानी कि एक्स एक्स गुणसूत्र होते हैं। किसमें? सामान्य महिला में एक्स एक्स गुणसूत्र होते हैं और पुरुष में एक्स वाई गुणसूत्र होते हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सात, प्राप्तांकों के समूह का वह बिंदु जिसके नीचे समूह के आधे प्राप्तांक और जिसके ऊपर समूह के आधे प्राप्तांक होते हैं कहलाते हैं। यहाँ क्या कहलाते हैं? मध्यमांक कहलाते हैं, बहुलक कहलाते हैं, मध्यांक कहलाते हैं या मानक विचलन कहलाते हैं। देखते हैं ऑप्शन नंबर कौन सही है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो थर्ड है वो सही होगा, मध्यमान कहलाते हैं। चलते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ। क्वेश्चन नंबर आठ है कि अधिगम में प्रयत्न व भूल के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? ऑप्शन नंबर है फर्स्ट पावलोव, हेगार्टी, थॉर्नडाइक या हल। किसने किया था प्रयास और भूल का सिद्धांत, प्रयत्न और भूल का सिद्धांत? तो थॉर्नडाइक ने किया था, ट्रायल एंड एरर। चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन, डैश के अनुसार बालक का विकास आनुवंशिकता तथा वातावरण का गुणनफल है। किसने कहा था? वुडवर्थ ने कहा था, गैरेट ने कहा था, हॉलैंड ने कहा था या थॉर्नडाइक ने कहा था? तो देखते हैं ऑप्शन नंबर कौन सही होगा। यहाँ पे ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही होगा, यानी कि वुडवर्ड के अनुसार ही बालक का विकास आनुवंशिकता तथा वातावरण का गुणनफल है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, मनोविज्ञान ने सर्वप्रथम अपनी आत्मा का परित्याग किया, फिर अपने मन का और फिर अपनी चेतना का। अभी वह एक प्रकार के व्यवहार को संजोए हैं। यह कथन किसका था? टिचनर का था, वुंड का था, या वुडवर्थ का था, या मैकडूगल का था? किसका था? मैं तो देखते हैं ऑप्शन नंबर कौन सही है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर थर्ड सही, यानी वुडवर्थ का था। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है कि मनोलैंगिक विकास में सुप्तावस्था का वर्ष अंतराल संबंधित है। किससे संबंधित है? ऑप्शन नंबर फर्स्ट है दो से पाँच वर्षों का, सेकेंड है छः से यौवन तक का, ऑप्शन नंबर थर्ड है अठारह से बीस वर्षों का, और ऑप्शन नंबर फोर्थ है बीस से बाईस वर्षों का। कौन सा सही होगा इसमें से? तो इसमें से आपका जो होगा ऑप्शन नंबर सेकेंड सही होगा, जो कि मनोलैंगिक विकास में सुप्तावस्था का वर्ष अंतराल जो है छह से यौवन तक संबंधित है। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर बारह क्या कह रहा है कि विकास के मनोसामाजिक सिद्धांत का प्रतिपादन डैश ने किया था। पहला है एरिक्सन है, दूसरा है फ्रायड है, थर्ड है कोहलर है और फोर्थ है वाटसन। कौन सही होगा? तो इसमें जो ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा वो सही होगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर तेरह, डैश के अनुसार इदम, अहम तथा पराहम व्यक्तित्व के तीन घटक हैं। तो किसने कहा था? बेंडूरा ने कहा था, युंग ने कहा था, एडलर ने कहा था या फ्रायड ने कहा था। कौन सा ऑप्शन नंबर सही होगा? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो फोर है ये सही होगा। फ्रायड ने कहा था कि इदम, अहम तथा पराहम व्यक्तित्व के तीन घटक हैं। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह के तरफ। किस व्यवहारवादी का मानना है कि अन्य व्यवहारों की भांति भाषा भी क्रिया प्रसूत अनुबंधन द्वारा सीखी जाती है? तो वाटसन ने कहा था, या स्किनर ने, या गुथरी ने, या थर्नडाइक। देखते हैं ऑप्शन नंबर कौन सही होगा। यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर सेकेंड होगा वो सही होगा। स्किनर ने कहा था क्रिया प्रसूत अनुबंधन द्वारा ही सीखी जा सकती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, निम्न में से कौन केंद्रीय प्रवृत्ति का माप नहीं? यहाँ पे पूछ रहा है कि केंद्रीय प्रवृत्ति का माप नहीं है। तो फर्स्ट प्रसार है, बहुलांक है, मध्यांक है या मध्यमान मध्यमान है। तो कौन ऑप्शन सही होगा इसमें से? इसमें से जो प्रसार है ये केंद्रीय प्रवृत्ति का माप नहीं है, बाकी बहुलांक है, मध्यमान भी है और मध्यांक है, लेकिन प्रसार नहीं है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर सोलह। औसत बुद्धि वाले बालकों की बुद्धि लब्धि आईक्यू के बीच कितनी होती है? यानी कि औसत औसत बुद्धि वाले बालकों की बुद्धि लब्धि क्या होती है, यानी कि आईक्यू नब्बे से उनसठ होता है, सत्तर से नवासी होता है, नब्बे से एक सौ नौ होता है या एक सौ दस से एक सौ उनतीस होता है। ऑप्शन नंबर कौन सही है? यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो थर्ड है ये सही है। जो औसत बुद्धि वाले बालकों की बुद्धि लब्धि होती है वह नब्बे से एक सौ नौ के बीच में होती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर सत्रह। निम्नलिखित मापन के स्तरों में सबसे अच्छा कौन है? देखते हैं ऑप्शन नंबर फर्स्ट नामित, सेकंड अनुपात, थर्ड क्रमिक और फोर्थ है अंतराल। इसमें से ऑप्शन नंबर कौन सही होगा? यहाँ पे ऑप्शन नंबर सेकेंड होगा। मापन के स्तरों में सबसे अच्छा कौन सा है? तो वह जो है अनुपात है। चलते अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर अठारह। निम्नलिखित में से कौन व्यक्तित्व का प्रक्षेपी परीक्षण नहीं? यहाँ पे पूछ रहा है कि प्रक्षेपी परीक्षण नहीं, यानी कि नहीं पूछ रहा है। देखते हैं पहले, पहला पॉइंट क्या है, रोसा स्याही धब्बा परीक्षण, टी ए टी परीक्षण, शब्द साहचर्य परीक्षण और फोर्थ है सिक्सटीन पी एफ परीक्षण। इसमें से ऑप्शन नंबर कौन सही होगा? ऑप्शन नंबर जो फोर है ये सही होगा। यही है व्यक्तित्व का प्रक्षेपी परीक्षण नहीं है, यानी कि सिक्सटीन पी एफ परीक्षण जो है यह प्रक्षेपी परीक्षण नहीं है। चलते अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। आवश्यकता का पदानुक्रम सिद्धांत डैश द्वारा प्रतिपादित किया गया था। यानी कि आवश्यकता का पदानुक्रम सिद्धांत है वह किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? ऑप्शन है फर्स्ट वाटसन, मैस्लो, पावलोव या कोहलर द्वारा। किसके द्वारा किया गया था? तो देखते हैं ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो सेकेंड है ये सही है। आवश्यकता का पदानुक्रम सिद्धांत जो है कि मैस्लो द्वारा प्रतिपादित किया गया था। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, question number twenty. Question number twenty क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसको मुख्य अधिकारी ग्रंथि कहते हैं? थायराइड ग्रंथि को कहते हैं या एड्रिनल ग्रंथि को कहते हैं, अंतःस्रावी ग्रंथि को कहते हैं या पीयूष ग्रंथि को कहते हैं। ऑप्शन नंबर कौन सही होगा इसमें? इसमें ऑप्शन नंबर जो फोर है वो सही होगा। जो मुख्य अधिकारी ग्रंथि होती है उसे हम पीयूष ग्रंथि कहते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश ने सामूहिक अचेतन का संप्रत्यय दिया था। युंग ने दिया था, फ्रायड ने दिया था, एडलर ने दिया था या स्लीवर ने दिया था। तो देखते हैं ऑप्शन नंबर कौन सही होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही होगा, युंग ने सामूहिक अचेतन का संप्रत्यय दिया था। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, अंगूर खट्टे है डैश का उदाहरण है। दमन का, प्रतिमान का, युक्तिकरण का या प्रतिक्रिया निर्माण का। जल्दी से ऑप्शन बताइए कौन सही होगा। यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो थर्ड है ये सही होगा, युक्तिकरण है, यानी कि अंगूर खट्टे हैं यह युक्तिकरण का उदाहरण है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर तेईस, अधिगम का क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत डैश द्वारा दिया गया था। पावलोव द्वारा, थॉर्नडाइक द्वारा, टोलमैन द्वारा या स्किनर द्वारा। किसके द्वारा दिया गया था? तो अधिगम का क्रिया प्रसूत अनुबंधन का जो सिद्धांत है वह स्किनर द्वारा प्रतिपादित किया गया था, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर सही होगा। चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number twenty four, Spearman nineteen four के अनुसार तर्क करने की क्षमता और समस्या समाधान करने की क्षमता कहलाती है। पहला ऑप्शन है एस कारक, दूसरा है जी कारक, तीसरा है विशिष्ट बुद्धि और चौथा है सांस्कृतिक बुद्धि। ऑप्शन नंबर कौन सही होगा? यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो सेकेंड है ये सही होगा, यानी कि जी कारक है। चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number twenty five, twenty five क्या करें कि बंडूरा का कथन है कि बच्चे प्रतिक्रियाएं प्रतिमानीकरण द्वारा सीखते हैं, जिसको डैश भी कहा जाता है, यानी यहाँ पे डैश इसको भरना है। तो क्या है पहला ऑप्शन? अभ्यास द्वारा सीखना, सेकेंड है अंतर्दृष्टि द्वारा सीखना, थर्ड है निरीक्षणात्मक अधिगम द्वारा सीखना और फोर्थ है पुरस्कार द्वारा सीखना। तो ऑप्शन नंबर कौन सही होगा इसमें पच्चीस नंबर में? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो थर्ड होगा ये सही होगा, यानी कि निरीक्षणात्मक अधिगम भी कहा जाता है। चलता अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स कि पियाजे के संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत में अमूर्त तर्क एवं परिपक्व नैतिक चिंतन किस अवस्था की विशेषताएं हैं?
संवेदनात्मक गमक अवस्था है, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था है, औपचारिक संक्रिया अवस्था है या मूर्त संक्रिया अवस्था है। ऑप्शन नंबर कौन सही होगा इसमें? यहाँ पे जो 26 का ऑप्शन नंबर होगा थर्ड सही होगा, औपचारिक संक्रिया अवस्था है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 27। डैश जन्मजात व्यक्ति गुणों का योगफल है, समानता का, निरंतरता का, वंशानुक्रम का और फोर्थ है युत्सा का। तो इसमें से ऑप्शन नंबर कौन सही होगा? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो थर्ड है ये सही, सही होगा, वंशानुक्रम जन्मजात व्यक्ति गुणों का योगफल है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर 28। 28 क्या कह रहा है कि मनोवैज्ञानिकों के अनुसार निम्नलिखित में से किस विधि द्वारा मूल प्रवृत्तियों में परिवर्तन लाया जा सकता है? ऑप्शन नंबर फर्स्ट है सहसंबंध द्वारा, सेकेंड मार्गांतीकरण द्वारा, थर्ड है विलयन द्वारा और फोर्थ है नवीनीकरण द्वारा। तो इसमें से कौन सही होगा? इसमें से जो ऑप्शन नंबर सेकेंड है ये सही होगा, मार्गांतीकरण द्वारा किया जा सकता है, यानी परिवर्तन लाया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29, प्रत्ययों का बनते रहना एक डैश प्रक्रिया है, विषम है, अनियमित है, सामयिक है या संचयी है। तो कौन सही होगा इसमें ऑप्शन? यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो फोर्थ है ये सही होगा, क्योंकि प्रत्ययों का बनते रहना ही एक संचयी प्रक्रिया है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यह इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, यानी क्वेश्चन नंबर 30, यानी निम्नलिखित में से कौन सा भूलने का कारण नहीं? मानसिक द्वंद्व है, पुनरावृत्ति का अभाव है, सीखने की मात्रा है और शिक्षक की योग्यता है। तो देखते हैं ऑप्शन नंबर कौन सही होगा। यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर फोर्थ है ये सही होगा। तो भूलने का कारण जो नहीं है वह शिक्षक की योग्यता है, जो शिक्षक की योग्यता है वो भूलने के कारण नहीं है। बाकी ये तीन है, इसको हम भूल सकते हैं, लेकिन जो शिक्षक की योग्यता का कारण है इसको हम नहीं भूल सकते हैं। तो मनोविज्ञान से संबंधित 30 प्रश्न थे, अब समाप्त होते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर एंड दोस्तों के साथ सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching video.